Mobile Se Video Kaise Banaye Youtube Ke Liye. जी हाँ दोस्त, यदि आप भी अपने मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करते हुए यूट्यूब के लिए वीडियो बनाना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में आपको यूट्यूब के लिए एक प्रोफेशनल वीडियो आप कैसे बना सकते हैं और एडिट कर सकते हैं, वह भी बिल्कुल फ्री में, उसे बताया गया है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि वह कौन-कौन से एप्लीकेशन है, यानी कि ऐप है, जिनकी सहायता से आप बिल्कुल फ्री में वीडियो को बना सकते हैं। तो सबसे पहला है यहाँ पर AndroVid। यह एक काफ़ी अच्छा वीडियो एडिटिंग एप्लीकेशन है जिसका इस्तेमाल करते हुए आप यूट्यूब के लिए काफ़ी प्रोफेशनल लेवल का वीडियो एडिट कर सकते हैं। इसमें जो है आप फोटो को ऐड करके स्लाइड के थ्रू एक प्रोफेशनल लुकिंग दे सकते हैं। चलिए नेक्स्ट है पावर डायरेक्टर वीडियो एडिटर। यह ऐप जो है काफ़ी अच्छा है, बहुत सारे यूट्यूबर जो है इसका इस्तेमाल करते हैं और मैं भी जो हूँ इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल करता हूँ। इसमें काफ़ी ऐसे फीचर्स मिलते हैं जो काफ़ी दूसरे एप्लीकेशन में नहीं मिलते हैं। दूसरे एप्लीकेशन में आपको ये सभी फीचर जो हैं पेड वर्जन में मिलते हैं, लेकिन पावर डायरेक्टर में ये आपको फ्री में ही मिल जाएंगे। इसलिए जो है मैं पावर डायरेक्टर इस्तेमाल करता हूँ। मैं जो हूँ यह पहले वाला जो एप्लीकेशन है यह भी इस्तेमाल करता हूँ। तो मैं अपने अनुसार से जिसमें कंफर्टेबल लगता है, कभी पहले वाले एप्लीकेशन से अपना वीडियो एडिट कर लेता हूँ, कभी दूसरे वाले एप्लीकेशन से मैं अपना वीडियो एडिट कर लेता हूँ। तो आपको जो अच्छा लगे आप अपने अनुसार से इसको डाउनलोड करना काफ़ी सिंपल है। सिंपल नहीं, आप अपने मोबाइल फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करें और वहां पर इस एप्लीकेशन को सर्च करें। अगर उतना भी नहीं करना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इन सभी एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। सिंपल नहीं, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट समझते हैं। नेक्स्ट है काइनमास्टर वीडियो एडिटर। यह एप्लीकेशन काफ़ी बेस्ट है, मैं भी इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल करता हूं। ये जितने भी मैं आपको यहां पे वीडियो एडिट करने वाला एप्लीकेशन का नाम बताऊंगा सभी को मैंने इस्तेमाल किया हूं और मुझे काफ़ी बेस्ट एक्सपीरियंस मिला है, इसलिए मैं यहाँ पे इन सभी एप्लीकेशन को शामिल किया हूँ। यहाँ पे मैं किसी भी प्रकार का कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, मुझे यह अच्छा लगता है इसलिए मैं आपको बताता हूँ। तो काइनमास्टर भी यूट्यूब वीडियो के लिए काफ़ी बेस्ट एक एप्लीकेशन है। और नेक्स्ट है फिल्मोरा गो। यह तो एक प्रोफेशनल हाई लेवल का प्रोफेशनल एप्लीकेशन होता है, इसका सॉफ्टवेयर भी आता है। तो जितने भी हॉलीवुड फिल्म होते हैं लगभग वी एफ एक्स का जहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है, ग्रीन स्क्रीन जिसे कहा जाता है हॉलीवुड में, जो बैकग्राउंड का पीछे का चेंज हो जाता है। मेरे भी वीडियो में आपने देखा होगा कि मेरे बैकग्राउंड चेंज रहते हैं, वे सभी वी एफ एक्स का कमाल रहता है। तो फिल-, फिल्मोरा गो जो एप्लीकेशन है वह खास तौर पर जो है यूट्यूब के लिए ही बनाया गया है, यानी यूट्यूब वीडियो है। इससे मूवी हो, कॉमेडी हो, कार्टून हो, सभी कुछ काफ़ी अच्छे से एडिटिंग जो है हो जाता है। तो यह भी एप्लीकेशन काफ़ी बेस्ट है। फिल्मोरा गो से वीडियो एडिट कैसे करते हैं सीखना चाहते हैं तो इसका भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, आप वहां से देखकर थोड़ा बेसिक सा जानकारी ले सकते हैं। चलिए नेक्स्ट समझते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे WPS Office. जी हाँ दोस्त, यानी कि MS Office है। MS Office में जो है आपको PPT तो जानते ही होंगे, पावर पॉइंट होता है यहाँ पे पावर पॉइंट। तो इसमें जो है स्लाइड के इस्तेमाल करते हुए वीडियो को बनाया जाता है, जो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। एजुकेशन वीडियो जो है अधिकतर इसी से बनाया जाता है। तो यह जो वीडियो आप देख रहे हैं, यह भी वीडियो जो है आपको MS Office के पावर पॉइंट के द्वारा ही बनाया गया है और बनाया जा भी रहा है। तो इस वीडियो में आपको इसी एप्लीकेशन का कैसे इस्तेमाल करना है, किस तरह से आप इस वीडियो को बना सकते हैं यूट्यूब वीडियो के लिए, मैं आपको बताऊंगा। तो सिंपल नहीं, आपको करना क्या है, अपने मोबाइल में WPS Office को डाउनलोड कर लेना है, या फिर आप माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट को भी डाउनलोड कर सकते हैं, यह इसी के अंतर्गत आता है। और आगे की प्रोसेस कुछ इस प्रकार से है। WPS Office application को ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। जैसा कि यह वीडियो जो है इसी से एडिट किया गया था, इसलिए वह यहाँ पे शो कर रहा है। सिंपल नहीं, मैं आपको यहाँ पे होम स्क्रीन पे लेकर आ रहा हूँ, उसके बाद से मैं बताऊंगा। इसके बाद से आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे आपको रिसेंट में देख रहे हैं, ये सभी जो है प्रोजेक्ट है मैंने पावर पॉइंट पे बनाया है। तो ये आप में नहीं दिख रहे होंगे, आपको सिंपल नहीं यहाँ से बिल्कुल क्लियर दिख रहा होगा। तो आपको करना क्या है, आपके सामने इस तरह का बिल्कुल इंटरफेस दिख रहा होगा। यहाँ पे आपको एक दिखेगा प्लस का साइन दिखेगा। सिंपल नहीं, आपको इस प्लस वाले साइन पे क्लिक करना है और प्लस वाले साइन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सेकेंड में पीपीटी का एक ऑप्शन दिखेगा, पावर पॉइंट होता है। तो सिंपल नहीं, आपको इस पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको ब्लैंक लेना चाहते हैं तो पहले वाले पे क्लिक करें। और बहुत सारे ऐसे टेम्पलेट हैं जो यहाँ पे आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाते हैं। तो यहाँ पे एजुकेशन पर्पस के लिए कोई वीडियो बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप टेम्पलेट चुन सकते हैं। ऐसे ही बिजनेस पर्पस के लिए तो इसमें बहुत सारी ऐसी टेम्पलेट दी गई हैं, तो आपको जो चुनना है वह सेलेक्ट कर लें। तो फॉर एग्जाम्पल मैं ब्लैंक ही चुनता हूँ।
तो मैं सिंपल नहीं ब्लैंक पे क्लिक करूंगा। ब्लैंक पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे जो है आप कोई भी टेक्स्ट टाइप कर सकते हैं। तो सिंपल ही आपको इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप जो टेक्स्ट टाइप करना चाहते हैं यहाँ पे आप टाइप कर सकते हैं। टाइप करने के बाद अगर इसको आपको बोल्ड करना है तो पूरा को सिलेक्ट करें और यहाँ से नीचे में आपको बी पे क्लिक कर देना है। साइज बड़ा करना चाहते हैं तो यहाँ पे प्लस करें और कम करना चाहते हैं तो माइनस करें। ऐसे ही आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। और नया स्लाइड ऐड करने के लिए इसमें जो है आपको नीचे में यहाँ पे प्लस का एक बटन दिखेगा। सिंपल ही आपको इस प्लस वाले बटन पे क्लिक करना है और यहाँ से आप कौन सा डिज़ाइन का लेना चाहते हैं, यहाँ से आप जिस डिज़ाइन का लेना चाहते हैं, यदि ब्लैंक लेना चाहते हैं तो ब्लैंक जिस तरह का आप लेना चाहते हैं यहाँ पे उस तरह का आ जाएगा। तो ऐसे ही आप स्लाइड यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे तो हो गया, आप स्लाइड ऐड कर सकते हैं। अगर यहाँ पे नीचे में जो है इसको कलर चेंज करना हो या फिर तो किस तरह करेंगे, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो नीचे में, चाहे यहाँ पे नीचे में आपको चार गो बटन दिखेगा। सिंपल नहीं आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे टेक्स्ट कलर में यह टेक्स्ट का जो है कलर चेंज हो जाएगा। अगर यहाँ से इसमें बहुत सारी ऐसी सेटिंग है जो कि एक वीडियो में बनाना बता पाना पॉसिबल नहीं है। आप फिल कलर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो बॉर्डर है इस पे कलर आ जाएगा और जो साइड का एरिया आप इसमें देख रहे हैं यहाँ पे वे सभी आ जाए, कितना लेना चाहते हैं सभी कुछ इसमें आपको देखने के लिए काफ़ी अच्छा से मिल जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे जो है डिज़ाइन ऐड किया जाता है। अगर किसी पिक्चर को ऐड करना है तो नीचे में आपको इसमें जो है पिक्चर का ऑप्शन मिलता है। बस आपको सिंपल नहीं पिक्चर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जिस भी यहाँ से आप पिक्चर को सिलेक्ट करना चाहते हैं सिंपल नहीं आपको इस पर क्लिक कर देना है, ओके कर देना है। और जैसे ही आप ओके करेंगे तो यहाँ से जो है आपका पिक्चर आ जाएगा। तो यहाँ से पिक्चर हो गया। और इसी तरह आपको नेक्स्ट स्लाइड में भी इसी तरह से कर लेना है। ऐसे ही अपना जो है प्रोजेक्ट जो है आप जितना यहाँ से लेना चाहते हैं अपना प्रोजेक्ट जो है काफ़ी अच्छा से तैयार कर लें। अगर कोई टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं अपने ओर से तो यहाँ पे टेक्स्ट क्लिक करें और जिस तरह से आप लिखना चाहते हैं, आप जो भी लिखना चाहते हैं आप यहाँ से बहुत ही आसानी से लिख सकते हैं। तो टेक्स्ट लिखने के बाद इसको बड़ा करने के लिए मैंने पहले ही बता दिया, बड़ा हो जाएगा। और बोल्ड करना चाहते हैं तो बी पे क्लिक करें। अगर इसमें कलर देना चाहते हैं टेक्स्ट कलर, तो यहाँ से आप कलर दे सकते हैं। और उसके बाद से इसमें कुछ फिलअप करना चाहते हैं इस बॉक्स टाइप में तो आप यहाँ से बॉक्स का भी फिलअप कर सकते हैं। तो यहाँ से काफ़ी अच्छा से यह लुकिंग दे रहा है इसको बड़ा साइज करके। और रहा बात की यहाँ पे देख सकते हैं कि इस टेक्स्ट को आप बीच में लाना चाहते हैं तो यहाँ से आप बीच में ला सकते हैं। और नीचे में बुलेटिन है, इसमें आप बुलेट भी लगा सकते हैं, वन टू थ्री जो सीरीज देना चाहते हैं सभी कुछ यहाँ से आप बहुत ही आसानी से बिल्कुल अच्छे से दे सकते हैं। और शेप कोई ऐड करना चाहते हैं तो वह भी कर सकते हैं।
इसमें जो है काफ़ी अच्छा सा दिया गया है, तो बहुत कुछ इसमें कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपना यूट्यूब के लिए एक प्रोफेशनल वीडियो जो है बना सकते हैं काफ़ी अच्छा से। तो एक वीडियो में बनाना तो पॉसिबल नहीं है। चलिए इसमें थोड़ा सा इफेक्ट जो है लगा कर दिखा देता हूँ। तो सिंपल इफेक्ट लगाने के लिए आपको यहाँ पे जो है, अगर मैं आपको अभी प्ले करके दिखाऊं तो इसमें कुछ भी इफेक्ट नहीं है। सिंपल नहीं आपको ऊपर में डन पे क्लिक कर देना है। डन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो नीचे में आपको प्ले का एक ऑप्शन दिखेगा। सिंपल नहीं आपको इस प्ले वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जैसे ही आप प्ले वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से देख सकते हैं कि इसमें कोई भी इफेक्ट नहीं है, बस स्लाइड जो है आगे की तरह जो है जा रहा है। यहाँ पे जिस स्लाइड में आपको इफेक्ट डालना है उस पर सिलेक्ट करना है और आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन दिख जाएगा और नीचे में आपको ट्रांजिशन का ऑप्शन दिखेगा और उसके बाद से यहाँ से आप देख सकते हैं कि कितने तरह का डिज़ाइन का स्लाइड आ रहा है। जो भी स्लाइड लगाना चाहते हैं जिसमें आप उसके अनुसार से लगा सकते हैं। अगर पूरे में अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई टू एल स्लाइड्स पे क्लिक करें और इसके बाद से ये स्लाइड अप्लाई हो जाएगा। सिंपल नहीं आपको डन पे क्लिक करना है और प्ले पे क्लिक करना है। अब जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि स्लाइड का आना स्टार्ट हो गया। अब आगे करेंगे तो वे स्लाइड जो है आते रहेगा। I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो tech CK world YouTube channel को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के प्लेलिस्ट में इस चैनल पर ऐसी बहुत सारी वीडियोस आपको देखने के लिए मिल जाएंगी जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। और इस चैनल पर जो भी वीडियो अपलोड हो न्यू, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल में बेल नोटिफिकेशन है उसे दबाना ना भूलें।